सो वेलकम गाईज स्वागत तेक पर फिर से एक नई वीडियो में सो गाईज आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि Samsung Galaxy A52s Mobile में आप Home Screen Setting कैसे कर सकते हो यहाँ पर Home Screen Setting में आपको कई Features मिलते हैं तो चलिए मैं एक एक Features आपको बताने वाला हूँ तो गाईज आपको Home Screen Setting करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपने Mobile की Home Screen पर Long Press कर देना है Long Press करोगे तो यहाँ पर देखे Setting का आइकन आजाएगा तो आपको Setting का आइकन पर क्लिक कर देना है अप गाईज यहाँ पर देखे बहुत सारे options मिलने हैं आपको Home Screen Layout यहाँ से इनका Select कर सकते होगे इस पर क्लिक करके आप चाहो तो Home Screen Apps Home and App Screen को दोनों को रख सकते हो और अगर आप चाहो तो Home Screen Only पर रख करके आपके जो Apps हैं के वो Home Screen पर ही रहेंगे तो मैं यहाँ पर इसको यूज करता हूँ उसके बाद आपको अपलाई कर देना है जो भी रखना है उसके बाद यहाँ पर देखिए Home Screen Grid का आप से ना रहा है तो यहाँ से चार-चार Apps दिखते हैं तो आपको अगर पांच वाले जो यह तीन Apps का Grid बनाना है तो इस तरीके से आ जाएगा यानि कि जितने भी आपको यहाँ पर पैटर्न मिलने है इन सभी को आप यूज कर सकते हो तो यहाँ पर देखिए और चोटे हो जाएंगे यहाँ पर 5 पांच आजाएंगे एक तरफ 5 और देर की तरफ 5 लाइनों आजाएंगी तो यहाँ पर 5 गुड़े 6 वाल आपको कर देना है तो इससे थोड़ा और छोटे हो जाएंगे तो गाईज इस तरीके से आपको यहाँ पर सेव कर देना है अब गाईज आपको क्या करना है फिर से आपको पीछी दे ले जाना है वही पर और यहाँ देखिए app screen grid तो इसको भी आप यहाँ से select कर सकते हो इसके भी आप कही सारे यहाँ पर जो है जो pattern है आपको जो भी आपको अच्छा लगता है उसको कर लीजिए उसके बाद गाई इस folder grid यहाँ पर लिखा हुआ है तो folder grid पर आपको क्लिक कर जो है चार गुड़े चार का रखना चाहते है या तीन गुड़े चार का तो इसको आप जो भी रखना चाहते हो इसको आप select कर सकते हो तो यह हुई guys यहाँ पर देखिए आप यहीं से lock home screen layout आप home screen को lock भी कर सकते हो यहाँ से इसको lock करने के बाद guys कोई भी आपकी mobile में जो है apps को uninstall नहीं कर पाएगा तो यहाँ पर देखिए uninstall का option ही नहीं आएगा अगर कोई कोई जो है आपका यहाँ पर जो है home screen से कोई अगर इसको uninstall करना चाहेगा तो uninstall नहीं होगा देखिए लिख्या आ जुका है home screen layout is locked तो इसको कोई uninstall नहीं कर सकता है तो जब तक आप उसको हटाओगे नहीं फिट से layout जो home screen layout है इसको disable नहीं करोगे तब तक आप भी कोई apps को uninstall नहीं कर पाओगे तो गाईज इस तरीके से आपने home screen setting को कर सकते होगा जब वीडियो पसंद आगे तो वीडियो को लाइकर के चैनल को subscribe जुरू कर देना